नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। गणतंत्र दिवस पर मंच संचालन कैसे करना है, कैसे श्रोताओं का परिचय देना है, ध्वजारोहण किस प्रकार से शुरुआत करनी है, मुख्य अतिथि का भाषण कैसे होगा, अतिथिगण के लिए क्या पंक्तियां बोली जानी चाहिए, शिक्षकों और स्टूडेंट्स को भाषण के लिए कैसे आमंत्रित करें, या फिर सांस्कृतिक कार्यक्रम की झलकियां कैसे दिखानी है और किस प्रकार से कलाकारों का धन्यवाद करना है। पूरी की पूरी Anchoring Script मिलेगी आपको रिटर्न में। गणतंत्र दिवस पर ऑलरेडी मेरे चैनल पर स्वरचित कविता भी है और Anchoring Script भी अपलोडेड है। तो बहुत सारी Anchoring Scripts आपको मिलेंगी चैनल के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहां पर आपको लिंक मिलेगा जहां पर आप क्लिक करके बहुत सारी Anchoring Script देख सकते हैं। तो गणतंत्र दिवस पर मंच संचालन कैसे करना है, शुरुआत करते हैं कुछ इस प्रकार पंक्तियों से। इस वीडियो में आपको बहुत सारी कविताएं मिलने वाली हैं जो आपने पहले कभी भी Anchoring Script में नहीं देखी होंगी, वो भी रिटर्न में। कुछ कविताएं ऐसी होंगी जो मैं सिर्फ अपने मुंह से सुनाऊंगी, आप उन्हें ध्यान से जरूर सुनिएगा और नोट जरूर कीजिएगा, क्योंकि जब कभी भी आपको भाषण देना हो किसी भी राष्ट्रीय पर्व पर तो आप इन पंक्तियों को शामिल जरूर कर सकते हैं। युगों युगों से यही हमारी बनी हुई परिपाटी है, खून दिया है मगर नहीं दी कभी देश की माटी है। इस धरती पर जन्म लिया है यही पुनीत माता है, एक प्राण दो देह सरीखा इससे अपना नाता है। यह धरती है मां पार्वती, यह धरती है मां पार्वती, यही राष्ट्र शिव शंकर है। दिगमंडल सांपों का कुंडल, इसका कणकण रुद्र भयंकर है। इसे मिटाने बड़ा, इसे मिटाने बड़ा उसी ने धूल धरा की चाटी है। खून दिया है मगर नहीं दी कभी देश की माटी है। तो आप इस प्रकार से शुरुआत कर सकते हैं। अगर दो बच्चे आपस में एंकरिंग कर रहे हैं तो दो बच्चे किस प्रकार से एंकरिंग प्रेजेंट करेंगे। जैसे दो बच्चे हैं भास्कर और माधवी। सुप्रभात, मैं भास्कर तथा मैं माधवी अपने विद्यालय मिलेनियम की तरफ से आज के इस पवित्र आयोजन में आदरणीय वाइस चेयरमैन सर, प्रधानाचार्य जी, शिक्षकगण एवं समस्त भारतवासियों को 75वें गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देते हुए आप सबका हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के स्वसत्ता के इस महोत्सव में कुछ खास हस्तियों को खास तरीके से याद करके उन्हें नमन करते हैं और उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट करते हैं। चंद पंक्तियां खास हस्तियों के नाम। देश हित पैदा हुए हैं देश पर मर जाएंगे, देश हित पैदा हुए हैं देश पर मर जाएंगे, मरते मरते देश को जिंदा मगर कर जाएंगे।
खुदीराम बोस से, खुदीराम बोस से अमर सपूत हुए यहाँ, शांति के अग्रदूत बने अटल जैसे दूत यहाँ। भगत आजाद सुभाष पटेल सभी पर अभिमान है, क्योंकि इन्हीं के कारण हमारा भारतवर्ष महान है, हमारा भारतवर्ष महान है। अब बच्चा बोल रहा है दूसरे बच्चे से, 26 जनवरी के इतिहास के बारे में क्या समझती हो माधवी? और माधवी आगे बच्चा बोल रहा है कि हमें आजादी प्राप्त हुई थी। भास्कर, अरे बुद्धू, आजादी तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को प्राप्त हुई थी, जब हमारा देश गुलामी की बेड़ियों से मुक्त हुआ था। माधवी, अरे हमारा देश भले ही भास्कर गुलामी की बेड़ियों से मुक्त हुआ था, पर क्या देश की शासन व्यवस्था को चलाने के लिए हमारे पास संविधान था? भास्कर, हाँ ये बात तुमने सही कही कि देश की शासन व्यवस्था को चलाने के लिए हमारे पास संविधान नहीं था और संविधान के बगैर देश को नहीं चलाया जा सकता था। माधवी, हाँ तभी तो संविधान सभा का गठन हुआ और संविधान बना। भास्कर, बिल्कुल माधवी, इस संविधान को बनाने में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे अहम भूमिका रही है। माधवी, तो आइए हम सब डॉक्टर बी आर अंबेडकर समेत उन सभी विद्वान लोगों को शत शत प्रणाम करते हैं जिन्होंने हमें ऐसा महान संविधान दिया, क्योंकि ये संविधान ही है जो भारत के सभी जाति और वर्ग के लोगों को एक दूसरे से जोड़े रखता है। भास्कर कह रहा है, हाँ माधवी, ये गणतंत्र दिवस सिर्फ जश्न का नहीं बल्कि प्रगति का जायजा लेने और उभरती चुनौतियों की तरफ भी देखने का दिन है। ये दिन है खुद के आकलन का कि हमने क्या खोया और क्या हासिल किया। आजादी के बाद का सफर तो काफी लंबा था, पर इस सफर में हमने बहुत कुछ कर दिखाया है। यही वजह है कि आज दुनिया हमारी ओर उम्मीद से देख रही है। माधवी, अच्छा तुम बताओ भास्कर, इस 2024 की गणतंत्र दिवस की थीम क्या है? भास्कर, तुम ही बता दो माधवी। माधवी, 2024 की गणतंत्र दिवस की थीम है भारत लोकतंत्र की मातृका अर्थात जननी। लोकतंत्र भारत की आत्मा है, वह आम भारतीयों की सांसों और संस्कारों में बसा है। भास्कर, हाँ माधवी, चाहे वैदिक वांग्मय पर दृष्टि डालकर देखो, हमें दो प्रकार की गणतंत्रात्मक व्यवस्थाएं नजर आएंगी। एक जिसमें राजा निर्वाचित किया जाता था और दूसरा जिसमें राज्य की शक्ति सभा में निहित होती थी, जो जन सामान्य का प्रतिनिधित्व करती थी। माधवी, हाँ बिल्कुल सही। इस राजा निर्णय प्रक्रिया के एकमात्र उदाहरण मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम हैं, जिन्होंने जन विचारों को वरीयता प्रदान की तथा माता सीता का परित्याग किया। भास्कर, बिल्कुल सटीक उदाहरण दिया है तुमने माधवी।
माधवी, अरे अब हम आदरणीय वाइस चेयरमैन सर से अनुरोध करते हैं कि वे आज के कार्यक्रम का शुभारंभ अपनी शुभकामनाएं देते हुए करें। तो वो जब स्टेज पे आ जाएंगे उसके बाद आप कह सकते हैं धन्यवाद श्रीमान जी। माधवी बच्चा कह रहा है, अपना सर्वस्व बलिदान करने वाले अमर शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों को कृतज्ञ सुमन अर्पित करने का समय आ गया है, तो क्यों ना तिरंगा फहराकर स्वतंत्रता के सपनों को जगाएं तथा देश के महान सपूतों से प्रेरणा लें। ध्वज को ऊंचाई पर फहरान देने के साथ साथ राष्ट्रगान गाकर स्वतंत्रता सेनानियों के साहस और दृढ़ संकल्प को अपने भीतर पैदा करते हैं। तो सभी इस समय राष्ट्रगान के लिए खड़े होंगे और राष्ट्रगान गाएंगे। उसके बाद कार्यक्रम की जो भी प्रस्तुतियां हैं वो वन बाय वन करके हम प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। अब कार्यक्रम को अगले पड़ाव की ओर या अगले पड़ाव की तरफ बढ़ाते हुए कुछ शानदार प्रस्तुतियां देखते हैं। पहली प्रस्तुति है देशभक्ति के सम्मान में एक प्यारा सा गीत जो कक्षा आठवीं की छात्रा हमारे सामने प्रस्तुत कर रही है। जोरदार तालियां प्रस्तुति के लिए। भास्कर, जब बच्चा गा के चला जाएगा गीत तब आप बोल सकते हैं वाह क्या मधुर और हृदय स्पर्शी गीत था। दूसरा बच्चा कह रहा है भास्कर अब अगली प्रस्तुति कौन सी है? भास्कर, अगली प्रस्तुति हमारी भावनाओं को छूने वाला नृत्य है जो देश की विविधता और एकता पर प्रकाश डालेगा। तो आइए देखते हैं अगली प्रस्तुति कक्षा नौवीं की छात्रा नंदिनी के द्वारा। फिर जब वो बच्चा डांस करके चला जाएगा, वाह क्या ऊर्जावान नृत्य था। अब बच्चा आगे क्या कह रहा है, भारत एक ऐसा देश है जहां सभी नागरिक एक दूसरे के धर्म के प्रति काफी सहिष्णुता दर्शाते हैं। इसी धर्मनिरपेक्ष दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए राम भक्त हनुमान धार्मिक प्रस्तुति के लिए कक्षा छठी के विद्यार्थियों ने एक नाटिका तैयार की है। तो जोरदार तालियां धार्मिक प्रस्तुति के लिए। और अंत में जब वो प्रस्तुति हो जाएगी आप एक लघु नाटिका प्रस्तुत कर सकते हैं, तो आप कहेंगे बहुत ही उत्तम प्रस्तुति रही। भारत में समाज अनेक पर भाव एक है, भारतीय पंथ अनेक पर लक्ष्य एक है, भाषाएं अनेक पर अभिव्यक्ति एक है, राज्य अनेक पर राष्ट्र एक है। गणतंत्र की मर्यादा और इसके विराट अस्तित्व के प्रति समर्पण की एक कविता आपके सामने प्रस्तुत करने कक्षा नौवीं के छात्र अभिमन्यु मंच पर आ रहे हैं। तो जोरदार तालियों से इनका स्वागत करें। तो आप कोई भी कविता बुलवा सकते हैं, लेकिन मैंने कविता बुलवाई है तो मैं आपको सुनाऊंगी, आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि मैंने रिटर्न में नहीं दी है। नमस्ते, पहले बच्चा आके मंच पे बोलेगा, मैं अभिमन्यु आज गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूं जिसका शीर्षक है हम सब भारतवासी हैं।
कविता की पंक्तियां कुछ इस प्रकार रहेंगी। हम पंजाबी हम गुजराती, हम पंजाबी हम गुजराती, बंगाली मद्रासी हैं, लेकिन इन सबसे पहले हम सब भारतवासी हैं। हमें प्यार आपस में करना, हमें प्यार आपस में करना पुरखों ने सिखलाया है। देश हित जीना मरना हमें पुरखों ने सिखलाया है। हम उनके बतलाए पथ पर चलने के अभ्यासी हैं, लेकिन इन सबसे पहले हम सब भारतवासी हैं। हम बच्चे, हम बच्चे अपने हाथों से अपना भाग्य बनाते हैं, मेहनत करके बंजर धरती से सोना उपजाते हैं। पत्थर को भगवान बना दें, पत्थर को भगवान बना दे, हम ऐसे विश्वासी हैं, लेकिन इन सबसे पहले हम सब भारतवासी हैं। वह भाषा हम नहीं जानते, वह भाषा हम नहीं जानते, वैर भाव सिखलाती जो, कौन समझता नहीं बाग में बैठी कोयल गाती जो। जिनके अक्षर देश प्रेम के, जिनके अक्षर देश प्रेम के, हम वह भाषा भाषी हैं, लेकिन इन सबसे पहले हम सब भारतवासी हैं, हम सब भारतवासी हैं। धन्यवाद। तो आप कह सकते हैं बहुत खूब, ऐसे भावों के लिए जोरदार तालियां। फिर बच्चा कह रहा है अगली प्रस्तुति के लिए, भारतवर्ष कोटि-कोटि सामान्य जन के खून पसीने, आकांक्षाओं और अपेक्षाओं की सामूहिक शक्ति है। बस अपने वतन को संवारते दुलारते हुए हमें आगे बढ़ना है। विकास की चमक धमक भरी किरण को भी हमें बिखेरना है। इतना ही नहीं, यम की तरह दृढ़ कदम बढ़ाते हुए समय को संशय में नहीं खोना है और भारत मां की रच को निज मस्तक पर संजोना है। तो अंत में कार्यक्रम को विराम देने से पहले युवाओं को आप संदेश देते हुए चंद पंक्तियां सुना सकते हैं। हिंद के बहादुरों शूरवीर बालको, हिंद के बहादुरों शूरवीर बालको, थाम लो संभाल कर देश की मशाल को। दूर तक जमीन पर शानदार जय लिखो, दूर तक जमीन पर शानदार जय लिखो, तुम विशाल सिंधु पर खून से विजय लिखो। तोड़ दो दुश्मनों के हर एक जाल को, तोड़ दो दुश्मनों के हर एक जाल को, हिंद के बहादुरों शूरवीर बालको। तो अंत में कार्यक्रम को यहीं पर विराम दीजिए और सभी के उज्जवल भविष्य की कामना कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप सबका दिन मंगलमय रहे। तिरंगे की जय स्वरचित कविता चैनल पर अपलोडेड है, आप देख सकते हैं, सुना सकते हैं। गणतंत्र दिवस आने ही वाला है, तो गणतंत्र दिवस की सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।